आप सभी को जय माता रानी। पिछले वीडियो में हमने भगवान शिव शंकर पर चढ़ने वाले पत्र पुष्प और नहीं चढ़ने वाले पत्र पुष्प की चर्चा की थी। आज हम गणपति जी में चढ़ने वाले पत्र पुष्प की चर्चा करेंगे और गणपति जी को क्या नहीं प्रिय है उसको, उसकी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, ज़्यादा पत्र पुष्प है नहीं जो भगवान गणपति में ना चढ़ता हो, केवल और केवल तुलसी को छोड़ करके। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, गणेश जी को तुलसी छोड़ करके सभी पत्र पुष्प अति प्रिय है, अतः सभी अनिषिद्ध पत्र पुष्प इन पर चढ़ाए जाते हैं। गणपति जी को दुर्वा अधिक प्रिय है, अतः इन्हें सफ़ेद या हरी दुर्वा अवश्य चढ़ानी चाहिए। और कैसा दुर्वा चढ़ाना चाहिए? जिसके नोक वाले भाग में तीन या पांच पत्ते होने चाहिए उस दुर्वा में। और पद्म पुराण आचार्य रत्न में लिखा है कि भगवान गणपति जी पर तुलसी नहीं चढ़ानी चाहिए और दुर्गा मैया में दुर्वा नहीं चढ़ाना चाहिए। न तुलस्यम गणाधिपम, और ये कार्तिक महात्म्य में भी कहा गया, गणेशम तुलसी पत्रैर दुर्गाम नैव तु दुर्वया। गणेश जी की तुलसी पत्र से और दुर्गा जी को दुर्वा से पूजा ना करे। और गणपति जी को लड्डू अधिक प्रिय है। तो आपने जाना कि गणपति जी को सभी पत्र पुष्प चढ़ाए जा सकते हैं, केवल और केवल तुलसी को छोड़ करके। अगले वीडियो में हम दुर्गा जी के चढ़ाए जाने वाले और नहीं चढ़ाए जाने वाले पत्र पुष्प की चर्चा करेंगे। अभी तक के लिए बस इतना ही। जय श्री राधे।